नमस्कार दोस्तों, चंडीगढ़ में जो जेबीटी टीचरों की भर्ती होने वाली है उससे संबंधित नोटिफिकेशन आ गया है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपके सामने है। दोस्तों पहले बता दूं कि 8 अक्टूबर से फॉर्म फिल होंगे, 8 अक्टूबर से लेकर 1 नवंबर तक। काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार था दोस्तों। 8 अक्टूबर से लेकर 1 नवंबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। दोस्तों संपूर्ण न्यूज़ दूंगा, एक एक बात आपके सामने रखूँगा। नोटिफिकेशन की एज लिमिट है, syllabus के बारे में रखूँगा, कितनी किस कैटेगरी के पास पोस्ट है, सब कुछ आपको बताऊंगा। कृपया आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। दोस्तों इस वीडियो को शेयर, शेयर भी करना है, लाइक तो अभी कर देना दोस्तों, और इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों संपूर्ण न्यूज़ लेकर आया हूँ। देखिए दोस्तों, जेबीटी टीचर के लिए 418 जो पोस्ट है जेबीटी टीचर की चंडीगढ़ में जो भर्ती होने वाली है 418 पोस्ट, 213 जनरल की, ओबीसी की 116, 80 कैटेगरी की 89 नवासी है, टोटल 418, पीडब्ल्यूडी की 18 है और ईएसएम की 94 पोस्ट है। इस तरह पोस्ट है दोस्तों। क्वालिफिकेशन की बात आती है, जो चंडीगढ़ में जेबीटी टीचर पर जो पोस्ट है उसकी क्वालिफिकेशन देखना दोस्तों। इन्होंने बताया कि ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, यानी बीए होना ज़रूरी है, ग्रेजुएट होना ज़रूरी है दोस्तों। ग्रेजुएशन के साथ साथ ग्रेजुएशन के साथ साथ जेबीटी का कोर्स जो 2 साल का होता है वो होना चाहिए, और प्लस में सी टेट, ये मिनिमम क्वालिफिकेशन है दोस्तों। सी टेट पास होना चाहिए, जेबीटी का कोर्स होना चाहिए और बीए या ग्रेजुएशन पास होना चाहिए दोस्तों। और इसके साथ साथ अगर आप बीएड की कर रखी है, बीएड की हुई है, बीएड और सी टेट क्लियर है, तब भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। बीएड करने वाले जो कैंडिडेट हैं और उनका सी टेट क्लियर है तो वे इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ये देखना दोस्तों, candidate who have qualification BA, bachelor of education यानी बीएड फ्रॉम एनी एनसीटी, यानी किसी भी मान्यता प्राप्त जो है, अ, बोर्ड से बीए कर रखी है यानी बीएड कर रखी है, तो वो, अ, फर्स्ट क्लास से जो फिफ्थ क्लास तक अपने फॉर्म अप्लाई कर सकता है। इस वैकेंसी के लिए वह योग्य है, इनका यही कहना है। और इन्होंने कहा है कि, अ, सी-, 6 मंथ ब्राइज कोर्स भी होना चाहिए एलिमेंट्री एजुकेशन बाय एनसीटी। दोस्तों ये इन्होंने कहा है within 2 years of such appointment as primary teacher. यदि आपका सिलेक्शन हो जाता है बीएड कैटेगरी वालों के लिए कह रहा हूँ दोस्तों, बीएड की हुई है और आपकी ज्वाइनिंग हो जाती है तो 2 साल के बाद, यानी ज्वाइनिंग करने के 2 साल के बाद आपको 6 महीने का कोर्स करवाया जाएगा, इन्होंने कहा है दोस्तों। चिंता मत कीजिए दोस्तों, जिन्होंने बीएड कर रखी है और सी टेट क्लियर है वो इस फॉर्म को भर सकते हैं।
और दोस्तों एज लिमिट जनरल कैटेगरी के लिए एज है 21 से सैंतीस वर्ष और एज गिनी जाएगी एक एक दो हज़ार अठारह के अकॉर्डिंग। ध्यान देना दोस्तों, एक एक दो हज़ार अठारह है, दो हज़ार उन्नीस नहीं है, ध्यान से फिल करना दोस्तों। और इसमें आपको बता दूं कि जिनका रिजर्वेशन कोटा है उसके हिसाब से सबको छूट मिली हुई है। ओबीसी के लिए 80 और पीएच के लिए अलग अलग कैटेगरी के लिए छूट मिली हुई है, बेफिक्र होकर फॉर्म भर दीजिएगा। मोड ऑफ सिलेक्शन, अब बारी आती है दोस्तों syllabus की। काफ़ी लोगों की राय थी syllabus क्या होगा। दोस्तों बहुत फास्ट वैकेंसी होने वाली है ये, जल्द से जल्द इसका पेपर होने वाला है, जल्द से जल्द इसकी ज्वाइनिंग भी हो जाएगी दोस्तों मेरिट लिस्ट बनते ही। syllabus की बात करें, 150 क्वेश्चन आएंगे, 150 नंबर के होंगे, ढाई घंटे का होगा। जनरल अवेयरनेस 15 नंबर के, रीजनिंग आएगी 15 नंबर की, अर्थमेटिकल न्यूमेरिकल आएगी 15 नंबर के, टीचिंग एप्टीट्यूड दोस्तों टीचिंग से रिलेटेड जो कि महत्वपूर्ण होता है, टीचिंग टीचिंग से रिलेटेड आएंगे 15 क्वेश्चन दोस्तों। डिफिकल्ट होता है दोस्तों टीचिंग वाला ये कॉलम, प्रश्न आएंगे ना वे बहुत डिफिकल्ट होते हैं। आईसीटी 15 question, test of Punjabi language and comprehensive 10 number के आएंगे, टेस्ट ऑफ हिंदी लैंग्वेज 10 नंबर के, टेस्ट ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज 10 नंबर के, मैथमेटिक्स 15 नंबर का, जनरल साइंस 15 नंबर की और सोशल साइंस भी 15 नंबर की। इस तरह दोस्तों 150 नंबर का और 150 क्वेश्चन आएंगे, ढाई घंटे में करना है दोस्तों। नॉर्मल syllabus है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे दिल्ली में और यूपी में होता है वैसा टेस्ट नहीं है, हरियाणा से भी अच्छा और इजी टेस्ट होने वाला है दोस्तों। इन्होंने बताया कि 150 में से 40% आपके नंबर आने चाहिए, 150 में से 40% आपके नंबर आने चाहिए दोस्तों, यानी 60 नंबर। दोस्तों इन्होंने बताया कि एग्ज़ाम हिंदी और इंग्लिश दो माध्यम में मिलेगा। और उन्होंने बताया कि रिटन टेस्ट की जो आंसर की है, जो पेपर होने के बाद उससे 3-4 दिन बाद ही आपको वेबसाइट पर की मिल जाएगी, आप मिला लेना। सी टेट होना ज़रूरी है। सी टेट के नंबर और रिटन टेस्ट के एग्ज़ाम के नंबर कुछ उनका मिलाप करके, कुछ उनको नॉर्मलाइजेशन करके फिर आपका रैंक निकाला जाएगा। डॉक्यूमेंट्स अच्छी प्रकार से भरिएगा, किसी भी प्रकार की गलती होने पर बोर्ड जिम्मेदार नहीं है, उसकी जिम्मेवारी आपकी होगी। जो भी फिल करे ध्यान से फिल करिएगा, इन्होंने सूचना दी है दोस्तों। ऑनलाइन एप्लीकेशन दोस्तों, ऑनलाइन होगा ये एग्ज़ाम, ऑनलाइन जो है फॉर्म फिल किया जाएगा। एप्लीकेशन ऑनलाइन है, 8/10/2018 से फिल किया जाएगा, यानी 8 अक्टूबर से लेकर 1 नवंबर तक फॉर्म फिल किए जाएंगे और फीस भरी जाएगी 29/10 तक। आप फीस भर सकते हैं, फॉर्म फिल कर सकते हैं 1 नवंबर तक।
और दोस्तों फीस की बात करें, जनरल कैटेगरी के लिए आठ सौ रुपये हैं, चार सौ in case of S C के लिए चार सौ हैं और फीस भर सकते हैं आप उनतीस अक्टूबर तक। ये दोस्तों आपको नोटिफिकेशन के बारे में अवगत करा दिया। नाइटर को जिम्मेवारी मिली है अब की बार। किसी प्रकार की, की कोई दिक्कत होता है, जो दिक्कत हो तो आप कमेंट में ज़रूर डालिएगा, हम तुरंत आपका जवाब देंगे। सबसे पहले इसी यूट्यूब चैनल पर चंडीगढ़ भर्ती के बारे में मैं बताने जा रहा हूं दोस्तों। एक से ज़्यादा आवेदन न करें, इन्होंने स्पेशल कहा है। जो नाइटर डिपार्टमेंट है, नाइटर जो है उनको यह जिम्मेवारी सौंपी है। एक बार फिर से बता दूं दोस्तों, फॉर्म फिल कर सकते हैं आठ अक्टूबर से लेकर एक नवंबर तक और लास्ट डेट फीस भरने की है उनतीस अक्टूबर। और जो application with in schedule date जारी हो जाएगी, Exam date भी इसकी जल्दी ही जारी हो जाएगी दोस्तों, कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। Written test, written test schedule पाँच नवंबर को जारी कर दिया जाएगा दोस्तों। पाँच नवंबर को रिटन टेस्ट एग्जाम का शेड्यूल अच्छी प्रकार से जारी कर दिया जाएगा। अब अभी से तैयारी करना स्टार्ट कर दो दोस्तों, अभी से आप एग्ज़ाम की तैयारी करना स्टार्ट कर दो। फिर से आपको बता दूं, आठ अक्टूबर से लेकर एक नवंबर तक फॉर्म फिल कर सकते हैं। फीस पहले डिपॉजिट करनी होगी उनतीस अक्टूबर तक। और जो नाइटर हेल्पलाइन नंबर पर आप कुछ भी जानकारी ले सकते हैं। और रिटन टेस्ट एग्ज़ाम का शेड्यूल जारी हो जाएगा पाँच नवंबर को। दोस्तों ये बहुत फास्ट भर्ती होगी, दो महीने के अंदर ज्वाइनिंग कन्फर्म है। ये बता दूं कि एक दिसंबर को आप पहली बार ज्वाइन हो जाएंगे और कक्षा में यानी क्लास में बच्चों को पढ़ाने के लिए जाएंगे। दोस्तों बोर्ड ने बहुत कुछ चेंज किया है, क्योंकि पिछली भर्ती जो पाँच साल पहले हुई थी वह भर्ती अब तक कोर्ट केस में चल रही है दोस्तों, इसलिए बोर्ड ने बहुत सख्ताई से काम लिया है। कृपया आप जो भी गलती हो, किसी प्रकार की दिक्कत हो, तुरंत पूछ लीजिएगा। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम्स आ रही है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, हम उसका जवाब तुरंत देंगे। ये देखिए दोस्तों, फोटोग्राफ एंड स्कैन सिग्नेचर होने चाहिए, इन्होंने बताया है। जो एग्जामिनेशन का जो रिटन टेस्ट एग्ज़ाम होगा वह आप डाउनलोड के करोगे साइट से, न कि आपके घर पे नहीं आएगा, डाउनलोड करना पड़ेगा। इन्होंने स्पेशल तौर पे कहा है, पहले घर पे भेजते थे ये, अब की बार नहीं है चंडीगढ़ में। इस तरह दोस्तों इन्होंने नोटिफिकेशन हमारे पास भेजा है। इन्होंने स्पेशल कहा है कि जेबीटी की कैटेगरी के लिए बीएड वाले फॉर्म भी भर सकते हैं और सी टेट क्लियर होना ज़रूरी है।
अपना अच्छे से फॉर्म फिल करना है। इन्होंने बार बार कहा है कि कोई गलती न करे कैंडिडेट, उसका जिम्मेदार कैंडिडेट खुद होगा। फ़ोटो अच्छी होनी चाहिए, लेटेस्ट होनी चाहिए। फ़ोटो मिलान में वे अच्छी प्रकार से देखेंगे। ये दोस्तों पूरा नोटिफिकेशन, अगर किसी को ज़्यादा जानकारी लेनी हो तो कमेंट में डाल दीजिएगा, मैं तुरंत नोटिफिकेशन के बारे में अच्छी प्रकार से अवगत करा दूंगा, आपको जो प्रॉब्लम है उसके बारे में अवगत करा दूंगा। तो दोस्तों मैं कह रहा हूं कि जेबीटी जिन्होंने की हुई है, जिनका सी टेट क्लियर है, बीएड की हुई है, सी टेट क्लियर है और बीए कंपलसरी है, दोस्तों उनके लिए सुनहरा अवसर है। 418 पोस्ट है, सिलेबस इजी है, ज़्यादा कठिनाई वाला सिलेबस नहीं है। तो दोस्तों फॉर्म फिल कर दीजिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट में अपनी राय अवश्य लिखिएगा। दोस्तों थैंक्यू, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।